नमस्कार दोस्तों, मैं Rajesh Jha एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अपने लोगों के बीच शेयर करिए ताकि ये वीडियो जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने आया हूं एक बहुत ही दिलचस्प बात का खुलासा करने के लिए। दोस्तों राजस्थान का घटना है, आपने देखा होगा कि एक पिता ने <clears throat> और मैं थोड़ा ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाऊंगा, एक दलित पिता, ठीक है, Bhagwat Nisad जिनका नाम है, और उन्होंने एक मुसलमान लड़के जिसका नाम Dilshad है को गोली मार के जो है यमलोक पहुंचा दिया। अभी आपको लगेगा कि दिल ये जो है, यदि यही कहानी थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया जाए कि किसी और ने, चाहे राजपूत हो, ब्राह्मण हो, भूमिहार हो, या कोई उसको जो है मार दिया होता तो अभी तक पूरे देश में आंदोलन हो गया होता। क्योंकि एक दलित ने एक मुस्लिम को मारा है तो हर एक जो है नेता नगरी वाला और समाज का ठेकेदार चुपचाप बैठा है। इस गणित को समझिएगा। आज जो है Baba Saheb के Chatur Chele, जितने भी Baba Saheb के Chatur Chele हैं, कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं खड़ा होगा Bhagwat Nisad के लिए कि उन्होंने क्यों मारा। भाई उनकी बेटी, उनके परिवार के साथ प्रतिदिन छेड़खानी हो रही थी, प्रतिदिन प्रताड़ना हो रहा था। एक बाप आत्महत्या करने की सोच लेता है, कितना बर्दाश्त करेगा यार। और ये बेशरम Chatur Chele जो ज़रूरत पड़ने पर Baba Saheb और ज़रूरत पड़ने पर जो है दलितों को अपना मसीहा बना लेते हैं और दलितों के लिए हमदर्द बन जाते हैं, आज एक बात नहीं बोल रहे। क्यों? क्योंकि सामने जो है छेड़खानी करने वाला, प्रताड़ित करने वाला लड़का एक मुसलमान था, तो मुसलमान वोट बैंक चला जाएगा। और इधर नहीं बोल पा रहे हैं, साइलेंट, चुप। क्यों? एक दलित है, नहीं तो उल्टा इधर ही पेल देते कि जो है एक अल्पसंख्यक को जो है इस देश में गोली मार दिया जाता है। अरे बेशर्म, मतलब क्या गाली निकलता है ना मुंह से, सोचने लायक चीज़ नहीं है कि साला इतना गिरा के रख दिया है।
एक आदमी आत्महत्या करने की सोच लेता है। मैं सैल्यूट करता हूँ Bhagwat Nisad जी को कि साहब, आपने जो किया है वो आपने आदर्श स्थापित किया है और आपके ऊपर हर पिता और हर भाई को गर्व है। मैं कहता हूँ, मैं किस जाति से हूँ भूल जाइए, मैं आपके लिए खड़ा हूँ, मैं आपको सपोर्ट करता हूँ। ये न्याय व्यवस्था आपको सपोर्ट करेगी, ये पूरा देश आपको सपोर्ट करेगा कि जब किसी के बेटी, किसी की बहन, किसी के माँ पर कोई इस तरह का आँच आएगा तो वो इंतज़ार नहीं करेगा, वो खड़ा हो जाएगा। और एक बात और कहूँगा भाई इस वीडियो के माध्यम से कि जिस दिन आपको कोई Baba Saheb का चतुर चेला आए ना किसी के खिलाफ भड़काने के लिए, तो सावधान रहकर मुंह तोड़ जवाब दीजिएगा उसको। भाई मेरे, कोई भी होगा ना निषाद भाई के साथ दिल से आज खड़ा होगा, कोई जाति और ये नहीं देख के। लेकिन तुम हरामखोर जो कह रहे हो कि तुम Baba Saheb के Chatur Chele हो और तुम हिमायती हो दलितों के, आज साला न जा रहे हो न एक शब्द बोल रहे हो। बेशरम हरामखोर, डूब मरो। दूसरा बात, यही हरामखोर लोग दोस्तों आप लोगों के मन में नफरत पैदा करता है कि श्री राम प्रभु ने निषाद राज से जो है नाव चलवाया और अपमान किया। प्रभु श्री राम ने दलित का अपमान किया। अरे बेशरम, डूब मरो साला, नरक पापी के उजागर है। भगवान श्री राम ने अपमान किया। अरे जो तेरे सामने निषाद भाई खड़े हैं राजस्थान से, जरा उनके साथ तो न्याय कर लो Chatur Chele, क्योंकि जो है छेड़खानी करने वाला Dilshad था, मुस्लिम। <laughs> और भाइयों, मैं मुस्लिम भाइयों से कहना चाहता हूँ कि भाई ये Dilshad जैसे लौंडे जो है ना, ये छवि खराब कर रहे हैं मुस्लिमों का।
कृपया करके ऐसे लोगों को इतना जुतियाइए ना कि आपके सोसाइटी में रहने से पहले उसको सौ बार सोचना पड़े, क्योंकि आपकी भी बहन बेटी माँ इसी समाज में रहती है और हर कोई बुरा नहीं होता। तो यदि आप ये चीज़ प्रूव कर देंगे लतिया के, तो ऑटोमेटिक जो है वो मामला ठीक हो जाएगा और लाइन पर आ जाएगा। मैं एक बार आप सभी से फिर प्रार्थना करूंगा कि इस वीडियो को शेयर करके इतना शेयर करिए कि कम से कम चतुर चेलों तक तो पहुंच जाए, ताकि ज़रा देखें कि ये चतुर चेले जाते हैं कि नहीं निषाद भाई के समर्थन में खड़े होने, और कुछ बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं। और यदि ना बोले तो हरामखोरों को हर एक टाइम पर ये चीज़ ज़रूर दिखाइएगा कि बहनचोद तू चुप हो जाता है और हम लोगों को लड़वाता है आपस में, जबकि बिना जाति पाति देखे हर एक इंसान आज निषाद जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। फिर एक बार कहूँगा, जय श्री राम।